नमस्कार। Twin one unconditional love spiritual love and light channel पर मैं उषा किरण पॉल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज की ये जो वीडियो है वो एक व्यूअर के क्वेश्चन का आंसर है। एक व्यूअर ने कमेंट किया है और अपनी प्रॉब्लम बताई है। ये प्रॉब्लम खाली इस व्यूअर की नहीं है, हर उस इम्पैथ सोल की है जो एनर्जी सेंस कर लेते हैं और दूसरों की एनर्जी तो बैलेंस कर देते हैं, मीन्स दूसरी सोल्स की एनर्जी तो हाई वाइब्रेशन में ला देते हैं, बट खुद ड्रेन हो जाते हैं और उस नेगेटिव इमोशंस को रिसीव कर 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 अपनी पॉजिटिव एनर्जी सेंड कर देते हैं। ये हर उस इम्पैथ सोल के साथ या हर उस पर्सन के साथ होता है जो सामने वाले के इमोशनल डिसबैलेंस को तो बैलेंस कर देता है। इट मीन्स जो भी सैड एनर्जी में है उसे तो वो हील कर देता है, बट उसकी जो खुद की एनर्जी ड्रेन हो जाती है। हालांकि मैं बहुत बार अपनी वीडियोस में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दे चुकी हूँ कि आपको दूसरों को तो हील करना है, लेकिन उससे पहले, सबसे पहले self लव करना है, मीन्स अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। दूसरों को हील करने से पहले खुद को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये जो सिचुएशन है ये इम्पैथ्स के साथ होती है कि इम्पैथ्स अपनी एनर्जी से सामने वाले को हील कर सकता है, सामने वाले को हील कर देता है, लेकिन यदि उस इम्पैथ पर्सन ने अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं किया है तो ऐसे एनर्जी वैम्पायर्स, मैं इस शब्द को पसंद नहीं करती हूँ एनर्जी वैम्पायर्स, बिकॉज़ मेरा ये मानना है कि सामने वाला परेशान है, दुखी है, तभी वो आपके पास हेल्प के लिए आ रहा है। लेकिन मैं यहाँ ये ज़रूर कहूँगी कि दूसरों की हेल्प करो, बिल्कुल करो, लेकिन अपने आप को प्रोटेक्ट कर कर, क्योंकि जब आप रहोगे तभी आप सामने वाले को हेल्प कर पाओगे। आपके पास होगा तभी आप सामने वाले को दे पाओगे। जब आपके पास ही नहीं रहेगा तो आप सामने वाले को क्या दोगे? चाहे वो किसी भी सेंस में एनर्जी हो, चाहे वो मनी की सेंस में एनर्जी हो, चाहे वो हीलिंग की सेंस में एनर्जी हो या एक्स वाई जेड। इसीलिए अपने आप को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए आप डिवाइन शील्ड्स को विजुअलाइज कर सकते हैं और यदि आप रेगुलर मेडिटेशन में हैं तो आपको ये डिवाइन प्रोटेक्शन ऑलरेडी आपके मेडिटेशन में मिलती है। जितने भी पर्सन्स मेडिटेशन करते हैं, एक लिमिटेड टाइम कंप्लीट हो जाने के बाद हर उस Divine Being को, उस मेडिटेशन करने वाले मेडिटेटर को एक डिवाइन शील्ड प्रोवाइड की जाती है, जो डिवाइन की तरफ से डिवाइन गिफ्ट होता है, जिससे कि वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाए। ये प्रोटेक्शन इसीलिए होती है कि आप अपनी एथरिक बॉडी, अपनी इमोशनल बॉडी, अपनी स्पिरिचुअल बॉडी, जिसे आप लाइट बॉडी भी कहते हैं, अपनी फिज़िकल बॉडी, मीन्स जितनी भी आपके जो बॉडीज़ हैं, means seven layer of bodies हैं, उनको आप प्रोटेक्ट करते हैं, अपने ऑरा को प्रोटेक्ट करते हैं, अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करते हैं और सामने वाले को हील करने के लिए only and only universal energy को यूज़ करते हैं। It means अगर आपको सामने वाले को हील करना है, हीलिंग देनी है, बिल्कुल दीजिए, लेकिन अपने आप को प्रोटेक्ट कर कर यूनिवर्सल एनर्जी से हील कीजिए, डिवाइन एनर्जी से हील कीजिए। और अगर आप रेगुलर मेडिटेशन करते हैं तो आप ये जानते हैं कि हमें कैसे सामने वाले को डिवाइन एनर्जी से या यूनिवर्सल एनर्जी से हील करना है। कुछ लोग इसको रेकी थेरेपी के थ्रू सीखते हैं, लेकिन जो सेल्फ मेडिटेशन में सीखते हैं उन्हें ये प्रोसेस डिवाइन के थ्रू सिखाया जाता है। चाहे आप ये प्रोसेस डिवाइन के थ्रू सीखें या किसी और मास्टर के थ्रू सीखें, किसी और स्पिरिचुअल लीडर के थ्रू सीखें, प्रोसेस एक ही होता है कि सबसे पहले आप अपने आप को प्रोटेक्ट करेंगे, उसके बाद सामने वाले को हील करेंगे। यहाँ पर हम आए ही एक दूसरे को हेल्प करने के लिए हैं, अपनी सोल ग्रोथ करने के साथ साथ सामने वाले की सोल ग्रोथ में हेल्प करने के लिए। लेकिन अपनी सोल ग्रोथ को रोककर आप अगर सामने वाले की हेल्प करना चाहोगे तो आप नहीं कर पाओगे। एक बार करोगे, लेकिन उसके बाद जब आपको ही वो एनर्जी स्टोर नहीं कर पा रही है, it means कि जब वो एनर्जी आपके अंदर है ही नहीं, आप उस कॉन्शियसनेस से कनेक्ट ही नहीं हो पा रहे हो, तो सामने वाले को कैसे दोगे? अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए आप चैनल में दी गई डिवाइन शील्ड्स को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप उनको यूज़ ना करना चाहें तो आप मरखबा फील्ड्स प्रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन ये सभी फील्ड या शील्ड्स प्रिपेयर करने के लिए आपको रेगुलर मेडिटेशन करना पड़ेगा, क्योंकि चाहे आप मरखबा क्रिएट करना चाहें, जब तक आप रेगुलर मेडिटेशन में नहीं हैं आप मरखबा ना तो यूज़ कर पाएंगे ना विजुअल कर पाएंगे, because इन सभी एनर्जी शील्ड्स को क्रिएट करने के लिए स्पिरिचुअल एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। और अगर आपके पास ये स्पिरिचुअल एनर्जी नहीं है तो आप इन शील्ड्स को क्रिएट नहीं कर सकते हो, चाहे वो सिंपल बबल हो या फिर स्टार शील्ड या लोटस शील्ड या Merkaba shield, X Y Z कोई भी एनर्जी शील्ड्स हो, जब तक आप अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी गेन नहीं करते, उसे स्टोर करना नहीं सीखते, तब तक आप अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं रख सकते हैं। इसीलिए आज से, अभी से 10 मिनट से स्टार्ट कीजिए, मेडिटेशन कीजिए। मेडिटेशन में डिवाइन को विजुअलाइज कीजिए, डिवाइन को इनवाइट कीजिए, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि वो आपको प्रोटेक्ट करें, आपकी फैमिली को प्रोटेक्ट करें और जो भी आपके लव्ड वंस हैं, मैं तो कहूँगी आप सभी की प्रोटेक्शन मांगिए, आप मदर गया की भी प्रोटेक्शन मांगिए, because without उनकी प्रोटेक्शन के आप प्रोटेक्टेड नहीं हो सकते हो। इस प्रोटेक्शन में उनको भी इंक्लूड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मदर अर्थ प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड रहेंगी तो आप अपने आप ऑटोमेटिकली प्रोटेक्ट हो जाओगे, क्योंकि एक माँ अपने बच्चे की हमेशा रक्षा करती है, उसे प्रोटेक्ट करती है। इसीलिए मदर गया को प्रोटेक्ट करना सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप उनको हील कीजिए, उनको प्रोटेक्ट कीजिए, उनकी हीलिंग मांगिए, अपनी हीलिंग मांगिए, डिवाइन से प्रोटेक्शन मांगिए। बल्कि मैं कहूँगी डिवाइन कहीं बाहर नहीं, आपके अंदर ही हैं। आप अपने आप को ऑर्डर दीजिए कि हाँ, मैं इस एनर्जी में हूँ कि मैं खुद अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकता हूँ, मैं मदर अर्थ को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, अपने लव्ड वन को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, और जितने भी इस मदर अर्थ पर मेरे सोल ब्रदर एंड सिस्टर्स हैं उन सभी को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ। अपने जेंडर के अकॉर्डिंग आप अपने आप को प्रोटेक्ट कीजिए, अपनी मरखाबिक फील्ड तैयार कीजिए। ये एनर्जी शील्ड्स है, ये एनर्जी से ही बनती है। हम सभी एनर्जीज़ हैं और जब आप इन शील्ड्स को विजुअलाइज करेंगे तो आप देखेंगे कि आप पहले की तरह ड्रेन फील नहीं करेंगे।
जैसे जैसे आप अपनी इस जर्नी में आगे ग्रोथ करते जाते हैं, वैसे वैसे आपकी ये energy shields, energy fields ascend होती चली जाती हैं। आप खुद इन्हें क्रिएट करना सीख जाते हैं और खाली अपने आप को ही नहीं, आप कंप्लीट अर्थ को और यूनिवर्स को भी प्रोटेक्ट करना सीख जाते हैं। लेकिन ये जितनी भी बातें मैं आपको बोल रही हूँ, ये ओनली एंड ओनली आपको मेडिटेशन से ही आएंगी। विदाउट मेडिटेशन आप कुछ भी क्रिएट नहीं कर पाओगे। आपको केवल और केवल ये कोरी कल्पना लगेंगी। लेकिन जब आप अपने आप से कनेक्ट करोगे, अपने अंदर बैठे हुए ईश्वर से कनेक्ट करोगे, तो ये जितनी भी आपको कोरी कल्पनाएं लग रही हैं, ये आपको विजुअल होती हुई नज़र आएंगी। इसके अलावा हो सकता है कि आपकी एनर्जी कुछ और डिफरेंट हो, आप और स्ट्रॉन्ग किसी और एनर्जी शील्ड्स को क्रिएट कर पाएँ, because यहाँ पर सभी सोल बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं और अपना एक अलग सोल टास्क लेकर आई हैं। I hope so आपको समझ आ गया होगा कि आपको अपने आप को प्रोटेक्ट कैसे करना है, अपने आप को मेडिटेशन में विजुअलाइज करना है उन प्रोटेक्शन शील्ड्स में जिससे भी आप अपनी एनर्जी के अकॉर्डिंग कनेक्ट कर पाते हैं, और उसके बाद किसी को भी हील करना है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
Thanks for watching. मेरी इस वीडियो को बहुत ध्यान से, प्यार से देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद।